हेलो दोस्तो अज 25 फरवरी 2022 और 28 फरवरी 2022 से जितने भी हरी आना करेंट अफेर के क्वेस्चन मनते हैं हम सब इस वीडियो में डिसकस करेंगे और साथ इसाथ पिछली हरी आना करेंट अफेर का रिवीजन करेंगे और हर question के बारे में important और extra fact पड़ेंगे विद हरी आना जिक्के और last map के लिए हरी आना जिक्के का test भी आप उसे विदे कर जरूर देखे और आप इस करण अफिर की PDF फाइल को description में दिये हुए link से download कर सकते हैं या फिर आपको description में टरिक्रम का link मिल जाएगा उसे जोन करके वाँसे भी ले सकते हैं question number one है 35 अंतराश्टी craft मेले का नया सहयोगी देश किसे बनाया गया है तो इसका right answer option B उजबेकिस्तान को इसका नया सहयोगी देश बनाया गया है अब दोस्तों पढ़ लेते हैं इसके बारे में अंतराश्टी 35 अरुजकूंड क्राफ्ट मेले के आउजन की तिति में एक बार फिर बदलाव किया गया है अब 20 मार्ज की बजाया 19 मार्ज को या मेला लगेगा वहीं एक बार फिर से बागिदर देश उजबेकिस्तान बना है इससे पहले बिटेन को इसका सहयोगी देश बनाया गया था लेकिन अब बिटेन को हटा कर उजबेकिस्तान को इसका सहयोगी देश बना दिया गया है यह आपको नोट कर लेना है अब दोस्तों इस मेलेक इतियास के बारे में कुछ पढ़ लेते हैं सुरुषकुन मेलेक आयोजन सबसे पहले उनसोस्तासी में हुआ था और इस मेलेको अंतराष्टे मेला का दरजा 2013 में मिला था और 34 वा सुरुषकुन कराट मेला 2020 में लगा था एक फ्रवरी से लेकर 16 फ्रवरी तक इसका उद्गाटन किया था राष्टपती रामनात कोविन ने और इसमें सहोगी देश था उजबेकिस्तान दोस्तों और जबकि सहोगी रजज था ही माचल परदेश और इस मेले में पहली बार 40 देशों ने बाग लिया था और बात करें दोस्तों 35 फ्रुजकुन क्राफ्ट मेला ये 2022 में लगेगा 19 मार्ज से लेकर 4 अप्रेल 2022 तक सहोगी देश होगा उजबेकिस्तान उजबेकिस्तान से पहली बिटे इनको बनाए गया था लेकिन अब उसे हटा दिया गया है जबकि सहेग्य राज्य होगा जम्मुक समीर क्वेस्टन बर दो है हरियान की किस मेला का नाम होवस इंडिया ने सूपर 30 अंडर 30 की 2022 की सूची में सामिल किया है तो इसका रायट अंसरोग अप्शन बी किरिती जांगडा का नाम इस सूची में सामिल किया गया है अब दोस्तों पढ़ लेते हैं इंपोर्टन क्वेस्टन है फतेबाद की किरिती जांगडा को फोवस इंडिया ने सूपर 30 अंडर 30 की 2022 की सूची में सामिल किया है और क्यू सामिल किया है तो किरिती ने अनिमल टेक्नलोजी की नाम से एक स्टार्ट अप सरू किया था तकनीकी कैट्गरी में करीती और उसकी सैप पाठी नीतू यादो को फोवस इंडिया ने सूपर 30 अंडर 30 2022 की सूची में सामिल किया है और दोस्तों इन नीतू यादो राजस्तान से बिलाओं करती है अब दोस्तों जिकर हुआ था फोफस इंडिया का तो इससे मिलते जुलते हरियाना के कुछ सी इंपोर्टन फाइंट पढ़ लेते हाली के हरियाना की होकी घलाडी रानी रामपल को फोफस इंडिया की वोमेन पावर 2020 की लिश्ट में सामिल किया गया था और इनने फोफस इंडिया के ताज़ा अक में कवरपेज पर जगा भी दी गई थी और हाली में Forbes India Magazine 2020 की बारत के 100 उसरस अमेरों के जारी सुची में हरियान रज्य से सावितरी जिन्दल को स्तान मिला था और सावितरी जिन्दल इन सो में से चटे स्तान पर थी और हाली में बिजनेस पतरिका फॉप्स ने एसिया के 30 साल के बिजनेस वरग में रेवाडी की बेटी सो मयादों को भी स्तान दिया था क्वेस्टिन बर तीन है हरियान के किस इनवस्टी की रिसर्च डक्टर परवजोत कोर को बैस्ट विजन काहनी पुरुषकार मिला है तो इसका रायट अंसरोग उप्सन ने तो केकी इनवस्टी से भिलाओं करती है अब दोस्तों जान लेते हैं इसके बारे में विज्ञानों परद्यों की विबाग बार सरकार दोवारा केकी इनवस्टी की CSIR रिसर्च प्रोफेसर डक्टर परवजोत कोर को वर्ष दोजार इकिस के अवसर अवार्ड के तहत 22 विज्ञान कहानी पुरुषकार के लिए निरत चोपड़ा को मिला था दोस्तों खेल चेतर में पाइनपस से बिलाओं करते हैं और सुमित अंतिल को भी खेल चेतर में दिया है टोक्यो परलंपिक में गोर्ड मेडल जी चुके है सुनपस से बिलाओं करते हैं ओमपरकास गांधी को समाजी कर्या के लिए मिला है यु question number 4 है हरियाना की खिलाड़ी कनुपिरिया ने एसें क्रेडिट तलवारबाजी या फेसिंग चैंपिंशी में कौन सा पदक जीता है तो इसका रायट अंसरोग उप्शन सी तो कैसे पदक जीता है अब दोस्तों जान लेते इसके बारे में उजबेकिस्तान में हुई एसे उपिरिया ने तेरवा रैंक प्राप्त किया है और दोस्तों इससे सम्मंदित एक इंपोर्टन प्वाइंट नोट कर सकते हैं और इसी चैंपिंशी में जीन जिले के राजपुरा की प्राची लोहान ने कैसे पदक जीता दोस्तों आपको ये भी नोट कर लेना है क्वेस्टन बर पाच है हरियान रेज्ज में मेरी पॉलिसी मेरा हाथ यूजणा का सुबर्म किस ने किया है तो इसका रायट एंसरोग अप्शन सी जेपी दलाल ने इस यूजणा का सुबर्म किया है अब दोस्तों जान लेते हैं इंपोर्डन क्वेस्टन है हरियान किर्शी और किसान कल्यान मंतरी जेपी दलाल ने सरकार की महतों का असी परदान मंतरी फचल बीमा यूजणा के अंतरगत बीमा पॉलिसी के वितरन के लिए 26 परवरी 2022 को हरियान में मेरी पॉलिसी मेरा हाथ यूजणा का सुबर्म किया है और किसी मंतरी जेपी दलाल ने कहा है कि परदान मंतरी फचल बीमा यूजणा के परवदानों के बारे में किसानों को जागरूप करने और फचल बीमा पॉलिसी की डिलवरी सुनुचित करने के उदेश्या से मेरी पॉलिसी मेरे हाथ अभी अनिया यूजणा की सरवात की ग विडियो पसंद आते वीडियो का लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू कर देना क्यूंकि आपका लाइक और सब्सक्राइब बढ़ाता है और मैं आपके लिए बड़े से बड़े वीडियो लाने को उसिस करता हूं तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब जरू कर देना क्वेस्टन बर वन है 35 वां अंतराष्टी है सुरुजकूंड हलसी मेले का नया सेवगी देश की से बना गया है रुजबेकिस्तान को पहले बेटेन था बेटेन को अटाक रुजबेकिस्तान को बनाया गया है सेवगी रजहोजमुक समीर है हरियाना की खिलाडिक कनू पिरिया ने एसे इन क्रेडिट तलवारबाद जी चैंपिंसी में कौन सा पदक जीता है तो कैस्या पदक जीता दोस्तों जबकि इसी चैंपिंसी में दोस्तों जीन जिले की प्राची लोहान ने भी कैस्या पदक जीता है अगर दोस्तों आपको जनुवरी 2022 या फर एक या दो साल की हरियाना का इंड़ाफिर की PDF डालोड करनी है तो उसका लिंक नीचे मिल जाएगा वहांसे डालोड कर सकते हैं या फर नीचे आपको WhatsApp नमबर मिल जाएगा उस पर मैसेज करके भी आपको हरियाना का इंड़ाफिर की एक या दो साल की PDF फाइल मिल जाएगी हरियाना के कीस महला का नम फोफ्स इंडिया ने सूपर 30 अंडर 30 के 2022 की सूची में सामिल किया है तो क्रीती जांगडा का दोस्तों फतेवासे बिलोग करती है इन्होंने पसो मवेसी उपर एक स्टार्टप सरूख किया था इसी के तैत इनका नम सामिल किया गया है हरियाना के किस इनवस्टी के प्रोफेसर परवजोत कोर को बैस्ट विज्ञान काने पुर्षकार मिला तो के कि इनवस्टी के प्रोफेसर है ये नेक्स्ट है हरियाना रेज्जे मेरी पोलसी मेरा हाथ युजना का सुबर्म किस ने किये है तो किर्शी मंतरी जेपी दलाल ने दोस्तो 26 भरवरी 2022 को अब दोस्तो साथ ही साथ हरियाना जी के कर्विजनिया टेस्ट कर लेते हैं क्वेस्टन बर वन है सीहों का डहर नाम से किसे पुकारा जाता था तो नारनोल को कहा जाता था नेक्स्ट है पलवल में महत्मा गांदी आसर्म की निवकाबर किस ने रख की थी तो नेताजी सुबाद संदर बोश दुबार 1938 में क्वेस नेक्स्ट है सन 2822 में अमबाला को किस के दिन किया गया था तो सिमला के हरियाना गरामिन व्यकास आनस्तान किस्टापनक काबर कहा जोई थी वर्स 1990 में करनाल में नेक्ष्ट है, अरावली गोल्व कोर्स की स्थावना कब और कहां हो इती, विफिरिदाबाद में, उनसुचानव में नेक्ष्ट है, हरियान में सराब बंधी कानून कभ समाप्टू आथा fullest को एक अप्रेल उनसुठानव को, शरू आथा एक जूलाई उनसुचानव को और दोस्तो हरियाना सरकार ने सराब से सम्मंदित उमर को 25 से गटाकर 21 कर दिया इभी आपको नोट कर लेना है और 11 फरवर 2022 से लाग हो चुकी है नेक्स्ट है सुर्काव पैटर्स तल कहां पर स्थी था और कब बना था सिर्सा में 180 में नेक्स्ट है आई आई एम की स्थापन अकब हो ई थी तो रोत्तक में goed थी साइब 2011 में नेक्स्ट है बुरा बोवा निमेलय का आउतिक कहां किया जाता तो महेंदरगड में नेक्स्ट है पपीहा पैटर्स तल किस्तान पर ए उसकी स्थापन कब उ थी हते बाद में में हफ साथ ही साथ पुरानी हर्यान के रेंड़ काई windows कर लेते हैं यह टोपिक बायश्ठ को कितने रुपे की आर्थिक शायता परदान करती है तो 50,000 रुपे की आर्थिक शायता दी जाती सरकार के दुवारा Next है हाल लिम हरियाना के किस वक्ति को और अज़ेपल बंडारू दत्यतरे ने पतरकारिता गोलो समान से समानित किया था तो सुबास पनवार को Next है हरियाना के की जिले मेराज़े का पहला तैरता हुआ शोर संतर स्तापित किया जाएगा तो गुरुगराम है दोस्तों गुरुगराम के चंदू बडेडा गाओं में और हरियाना का पहला वाटर ट्रीटमेंट पलांट है पतेवा जिले में स्तापित किया गया था Next है हरियाना रैज्ज में किस के दुवारा गरीबों के मुफ्त इलाज के लिए फ्री ट्रीटमेंट पोर्टल इन हरियाना का सुबारम किया गया था तो मुख्या मंतरी मन्होरलाल के दुवारा Question number 5 है हरियाना के किस वैक्ति को निल्स लेजर लाफ मुमोरियल आवार्ड से समानित किया गया था डाक्टर जसमेर दलाल को Question number 6 है हरियाना के किस जिले में सबजी बीज परसकरन के इंदर स्तापित किया गया था इस आर की एची नुवस्टी में Next है हरियाना के किस जिले मेराज्जे का पहला हार्ट ट्रांस्पलांट किया गया तो फ्रिदाबाद में दोस्तों फ्रिदाबाद जिले के एशियन अस्पताल में चांदनी मिसरा का Question number 8 है हरियाना रज्जे में परदान मंत्री किसान उर्जा सुरुक्षा उध्यान महव्यान का परतेकात्मक उधगाटन किस ने किस ने किया था तो मुख्या मंत्री मनहवरलाल ने Next है हरियाना के की हिजले मेराज्जे के दुसरी जिनोम सिक्वेंशिंग लायम स्तापित की जाएगी तो पंस्कोला में दोस्तों पहली रोतक में स्तापित है नेक्ट है हरियाना रज्जे मेराज्टे मॉबाइल मेडिकल इनुट सिविदा किसके लिए सुरू की जाएगी तो समयन्य बिमारियों के लिए रोटीन चाइकप के लिए आपके गर के बार मेडिकल सीविदा इनकी तीनों के लिए सुरू की जाएगी और दोस्तों इसे मिनी ओन वेकल अस्पिताल भी कहा सकते आपको यह भी नौट कर लेना है अब दोस्तों साथ ही साथ कल वाली हरियाना करंड़ा फिर का रिविजन भी कर लेते हैं मैं पहले भी कैचकाओ दुबार से फिर कह रहा हूँ अगर आपको जनवर 2022 या फिर एक दो साल की हरियाना करंड़ा फिर की पीडिया फाइल डालोड करनी है तो नीचे लिंक दिया वाँ से डालोड कर सकते हैं क्वैस्ट नमर वन है हरियाना के बिवानी जिले में 38 वी राज्येस्तरिया पसुदन परदस्नी का सुबर्म किस ने किया था तो जिन जिले में क्वैस्ट नमर तीन है हरियाना के की सेर में 50 वा रोज फेस्टिवल का जिन किया गया तो चंडिगट में दोस्तों हरियाना के खिलाड़ी प्राची लोहान ने एसेन क्रेडिट फेसिंग चेंपिनशी में कौन सा पदक जीता है तो काश्य पदक जीता जीन से बिलाओं करती है Next है हरियाना रेज्जे के सरकारी स्कूल और में ट्रास्पोर्ट की सिविदा के लिए किस विंकी स्तापन की जाएगी तो स्कूल ट्रास्पोर्ट विंकी लास्ट विडियो में आपसे क्वेस्टन पूछा था हरियाना के किस खिलाडी को बारतिय मिला ओकिली के टीम का कप्तान बनाया गया है तो इसका रायट एंसर होग अपसन भी तो स्वेता पुनिया को सीर्षा की जोद्गा से बिलाओं करती दोस्तों आपको नोट कर लेना है आज के लिए अपका क्वेस्टन है हरियाना के किस वैक्ति को राष्ट पती रामरात कोविद ने उत्तम जिवन रक्सक पदक से समानित किया है अगर आपको इसका नस्वर पता तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना दोस्तों रोकी जिली से बिलाओं करता ये भी बताने कोशिश करना अगर आपको वीडियो पसंद आतो वीडियो को लाइक हो चानलों को सब्सक्राइब जुरू कर देना और थैंक यू सो मच आपका वीडियो देखने के लिए